हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना यूट्यूब चैनल studymotion में स्वागत है। आज है 15 जून और 15 जून को लेकर इस वीडियो में मैंने कुछ इम्पोर्टेंट Current Affairs को रखा है जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट्स होंगे। अब बात करते हैं कल के सवाल की। कल मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में गुलजार देहलवी का निधन हुआ है, यह कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा कवि लेखक, यानी उपर्युक्त दोनों। हमने इस वीडियो के अंत में भी एक सवाल को रखा है जो आपको का, को आंसर इस कमेंट बॉक्स में देना है। चलिए हम बात कर लेते हैं गुलजार देहलवी जी का। तो गुलजार देहल, देहलवी जी जो थे एक उर्दू कवि और शायर थे, जो जिसका जन्म 7 जुलाई 1926 ईस्वी को हुई थी। 7 जुलाई 1926 ईस्वी की हुई थी और इनका जो मृत्यु देहांत हुआ वो 12 जून को हुआ। यह कोविड नाइन्टीन के मरीज थे जो स्वस्थ होकर अपने घर को आए थे और उसकी मृत्यु कोविड नाइन्टीन जंग, जंग जीतने के बाद हुई। और इनका पूरा नाम आनंद मोहन, यानी इनका पूरा नाम जो था आनंद मोहन जुत्ती गुलजार देहलवी जी थे था। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, यानी आज के क्वेश्चन की, कि हाल ही में किस शहर में अत्याधुनिक फ्लड वार्निंग सिस्टम की शुरुआत हुई? तो वो शहर है मुंबई। अब बात करें हम फ्लड वार्निंग सिस्टम की, तो यह मुंबई के लिए बाढ़ चेतावनी प्रणाली यानी आई फ्लोज मुंबई, आई फ्लोज मुंबई नामक यह प्रणाली थी जो फ्लड वार्निंग सिस्टम के तहत इसकी शुरुआत हुई। और यह मुंबई को जो है अत्याधुनिक एकत्रित बाढ़ चेतावनी प्रणाली के रूप में इसको विकसित किया गया है, जो बाढ़ आने से पहले चेतावनी दी जाएगी। चलिए अब बात करें हम अगर मुंबई की, तो यह महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई। अगर महाराष्ट्र की बात करें तो इसके सीएम जो है उद्धव ठाकरे जी हैं और राज्यपाल जो हैं भगत सिंह कोश्यारी हैं। अगर बात करें राज्यसभा सीटों की तो उ-, 19 है और लोकसभा सीटों की संख्या 48 है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दूसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में निसाबा किस ग्रुप की नई एमडी और सीईओ नियुक्त हुई है? तो वो है group Godrej group. Godrej group की नई एमडी व सीईओ बनी है। एमडी मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर और वह सीईओ मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। अगर बात करें हम गोदरेज ग्रुप की। गोदरेज ग्रुप की जो स्थापना हुई थी वह अठारह ईस्वी में हुई थी और इसके संस्थापक जो हैं अर्देशिर गोदरेज फिरोजशाह बुर्जोरजी गोदरेज जी हैं। अब हाल ही में इनके चेयरमैन जो है आदि गोदरेज जी हैं, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, यानी गोदरेज ग्रुप का हेडक्वार्टर है मुंबई, है ना। अब बात करें हम निसाबा की। निसाबा जो है बयालीस साल की उम्र में, बयालीस साल की उम्र में निसाबा गोदरेज ग्रुप की नई एमडी और सीईओ बन गई। फिलहाल वे गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड की कार्यकारी अध्यक्ष हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तीसरा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में जावेद इकबाल वानी को किस न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश चुना गया? तो जावेद इकबाल वानी को जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया। अगर बात करें हम जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय की, जिसकी स्थापना 26 मार्च 1928 ईस्वी को हुई थी और इसके न्यायाधीश हाल में कौन चुने गए? जावेद इकबाल वानी जी। चलिए अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। चौथा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में 13 जून को किस देश ने आविष्कारक दिवस मनाया है? तो वह देश है हंगरी। अगर बात करें हम हंगरी की तो इसकी राजधानी बुडापेस्ट है और इस, इसके पीएम जो है जॉनेस एडर जी हैं और प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति विक्टर ओरबान जी हैं। अगर बात करें हम हंगरी के करेंसी की तो फॉरेंट है यहाँ के करेंसी। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाल श्रमिक योजना की शुरुआत की? तो वो राज्य है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्य योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के मौके पर बाल श्रमिक विद्या योजना की शुरुआत की। इस योजना के तहत कामकाजी बच्चों को स्कूल भेजने के लिए सरकार बारह सौ रुपये प्रति माह तक सालाना अनुदान देगी। अगर बात करें हम उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी हैं और गवर्नर आनंदीबेन पटेल जी हैं। अगर बात करें इसके राज्यसभा सीटों की तो 31 है और लोकसभा सीटों की संख्या 80 है। चलिए हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। छठा क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में कोरोना वायरस योद्धा के लिए विशेष गीत जारी किसने किया? तो वो है आईटीबीपी। आईटीबीपी ने एक जवान ने कोरोना महामारी से लड़ रहे डॉक्टरों और स्वास्थ्यकर्मियों के लिए एक गीत गाया, यानी वो जवान हैं विक्रम सिंह ने कोरोना योद्धाओं के लिए गाना गाया, जो गाना था तेरे हौसले को सलाम मेरा, यानी इस गीत के जरिए सलाम पेश किया। और जवान विक्रमजीत सिंह ने यह बताया कि हम कोरोना के खिलाफ इस जंग को एक साथ लड़ेंगे और जीतेंगे। अगर बात करें हम आईटीबीपी की, तो आईटीबीपी का फुल फॉर्म होता है Indo Tibetan border police force, Indo Tibetan border police force, जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को हुई। और यहाँ के डायरेक्टर ऑफ जनरल जो है आईटीबीपी के, वो एस एस देसवाल जी हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। सातवां क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में गार्गो इंटरनेशनल के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो वो है सोनू सूद। सोनू सूद गार्गो इंटरनेशनल के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। बात करें हम गार्गो इंटरनेशनल की, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी और यह timing belt of nylon belt, यानी टाइमिंग बेल्ट और नायलॉन बेल्ट की थोक खरीदने वाली कंपनी है। इसका मुख्यालय दिल्ली है। सोनू सूद हाल ही में प्रचलित हुए, यानी मजदूरों और श्रमिकों, प्रवासियों को अपने अपने घर पहुंचाने के लिए हाल ही में फेमस हुए। चलिए हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। आठवां क्वेश्चन बोल रहा है कि 14 जून को किस बॉलीवुड अभिनेता का निधन हुआ? तो वो थे हैं सुशांत सिंह राजपूत, जिनका हाल ही में 14 जून को सुसाइड के लिए तरह सुसाइड के चलते इन्होंने अपने जान दी। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन है कि हाल ही में ब्रिटेन सरकार ने लंदन के सर हेनरी हैवलॉक सड़क का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? तो वो है गुरु नानक, यानी गुरु नानक मार्ग के नाम से इसका नाम बदलकर रखने की घोषणा की है। बात करें सर हेनरी हैवलॉक जी का, तो यह इनका जन्म चौबीस अब सॉरी पाँच अप्रैल सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी को हुआ और इसकी मृत्यु 24 नवंबर अठारह सौ सत्तावन में लखनऊ में हुआ। और हम बात करें अगर गुरु नानक जी की, तो यह गुरु नानक जी गुरुओं के प्रथम गुरु थे और इन्होंने ही सिख पंथ की स्थापना की थी, जिनका जन्म 15 अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को हुआ और इसकी मृत्यु 22 सितंबर पंद्रह सौ ईस्वी को हुआ। बात करें ब्रिटेन सर, ब्रिटेन की तो इसकी राजधानी कहाँ है? तो लंदन है। इसकी राजधानी लंदन है। और ब्रिटेन के पीएम कौन है? बोरिस जॉनसन जी हैं। इसकी करेंसी पाउंड है। चलिए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन की। दसवां क्वेश्चन बोल रहा है कि हाल ही में कोविड 19 के मामले में सबसे सुरक्षित देश कौन सा है? तो वह देश है स्विट्जरलैंड। हमने देखा टोटल 15 जून के टोटल Current Affairs को। और हम बात कर लेते हैं आज के सवाल की। आज का सवाल है कि हाल ही में विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है 10 जून, 11 जून, 13 जून और 14 जून। इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।